जैश्री महांकल, जैश्री महांकाल दोस्तों आब सभी का अपकी अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है आपका बहुत आभार है जो आप पियार सपोन प्रदान कर रहे है आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि वो कौन लोग है जो आप से जलते हैं यह लोग बिल्कुल आपके आजपास हैं यह लोग आपके बहुत करीब भी हो सकते हैं और यह कौन लोग हमें इनने कैसे identify करना है, कैसे चीजों को समझना है और हम इससे आने वाले समय में हम बच पाएं और उन लोगों के हम सही तरीके से पहचान कर पाएं तो आज हम इस वीडियो में इसी विशे पर बात करेंगे कि कौन लोग आपसे जलते हैं या आपसे लोग क्यों जलते हैं ये विशे को हम आज कवर करेंगे क्योंकि बहुत सारे जातकों से जब बात होती है तो ये चीज उन्हें बहुत जादा परेशान करती है बहुत जादा तकनिफों में डालती है तो हम इस वीडियो को शुरू करें और जो भी पूरी चर्चा करें उससे पहले मैं आपसे निविदन करना चाहता हूँ कि आप जन्यों को सब्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही आप वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों को शायर जरूर करें अगर आपको कुछ भी अच्छा लगता है और एक बात ये भी है कि अगर वीडियो में जो भी बात आपको अच्छे लगत दोस्तों तो हम अब आते हैं मुद्दे के ओपर कि लोग हमसे क्यों जलते हैं देखिए होता सबसे पहली जो सुरवाते होती है जिसमें एक basic सा structure जिसे हम कहते हैं कि हम जब भी कुछ positive करते हैं सब के बारे में अच्छा सोचते हैं और हम जैसा होते हैं पतलब हम बहुत और सब के बारे में positive सोचते हैं तो हम जैसा सोचते हैं सब के बारे में वही नज़ेरिया रखते हैं कि सभी लोग भी अच्छे होंगे हम अच्छे हैं तो दुनिया अच्छी है यह हमारा thought process है लेकिन जब समझ आती है कि जब हम तो सब अच्छा कर रहे हैं पर सामने वाला जो है जिनके लिए बहुत सी हमने positive की सकारत्मक की और उन्होंने हमारी अच्छाई का फाइदा उठाया यह में बहुत समय बाद मालूम पड़ता है तो सबसे पहली और मुख्य बात यह हैं दोस्तों कि आप बिलकुल अच्छे हैं कोई दिक्कत नहीं पर उसमें दूसरी ब जाती है सब चीज़े अच्छी दिखाई देती है लेकिन रियल में कुछ चीज़े ऐसी होती है जिन पर हमारी निगाहे नहीं जाती है तो प्लीज आप अपने sense of humor से सब चीजों को बहुत गंबीरता से समझे आप अच्छे हैं तो आपके लिए पूरी दुनिया अच्छी ह लेकिन वो लोग जो लोग आपसे जलते हैं वो आपके आसपास ही होते हैं और वो लोग बस इसी एक अच्छाई का फाइदा उठाते हैं तो यह चीज सिर्फ थोड़ा सा इस पर गंबीरता से अगर अपने जीवन में समझेंगे तो मुझे पूरा यकीन है और पूरी उम्म जाब करते रहे क्योंकि ईश्वर जो है वह आपके हक में हैं आपके पक्ष में और आपके लिए बहुत सारी पॉजिटिव उर्जा है जो लोग जल रहे हैं आप उनको इग्नोर करें आपको पता होता है कि हमारे ऑफीस में हमारे पड़ोस में घर में कहीं भी जो जल रहे ह करें उनके जलने से कुछ नहीं होता है वो केवल हमारा माइं डायवर्ट करना चाहते हैं और हम उस चीझ से परीशान हमें नहीं होना चाहिए जिसको जलना है जले हम हमारी मस्तिम हाना में हमेशा रहे यही कि एक सचे अच्छा लगों लाइक करें शेयर करें ओम नमस्षिवाई